Hello friends, welcome to your channel haru geomatics. आज हम GNSS का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, क्योंकि हमने GPS के बारे में सुना है कि GPS से हम अपनी location और पोजीशन निकाल सकते हैं, बट कैसे निकाल सकते हैं ये चीज़ आज हम पढ़ेंगे, क्योंकि हमें बेसिक PRINCIPLE नहीं पता है कि GPS काम कैसे करता है। तो आज हम PRINCIPLE देखेंगे GPS operation का और किस किस कोड में ये डेटा को ट्रांसफ़र करता है, भेजता है, और कैसे हमारे पास रिसीवर उस, अ, कोड को डिकोड करके पोजीशन निकालता है हमारे पास। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे। इससे रिलेटेड जो है हमारे पास gate में बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर आप previous years में देखोगे तो हमारे पास GPS से काफ़ी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो जो एक वर्ड आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है वो है हमारे पास ट्राइलिटरेशन, क्योंकि जो मेन PRINCIPLE है हमारे पास GPS operation का वो है हमारे पास ट्राइलिटरेशन। तो ये ट्राइलिटरेशन होता क्या है और कैसे ये वर्क करता है तो वो देखते हैं हम। तो GPS का काम क्या है आपको पता ही है कि GPS से हम अपनी location निकाल सकते हैं। किसी भी पॉइंट पर खड़े हम, GPS हमारे पास उस पॉइंट की location या अपनी पोजीशन बता सकता है हमारे पास। बट हमारे पास क्या एक रिसीवर होना चाहिए, क्योंकि वो जो रिसीवर है वो हमारे पास सैटेलाइट से कोड्स कैप्चर करता है, फिर उनको डिकोड करके अपनी location X Y Z coordinate निकालता है। तो मिनिमम हमारे पास एक बात और इम्पोर्टेंट है कि मिनिमम चार सैटेलाइट उस पॉइंट से शो होनी चाहिए अगर हमें बेटर एक्यूरेसी चाहिए तो, या किसी भी पॉइंट की location चाहिए तो मिनिमम उस पॉइंट से चार सैटेलाइट्स हमारे पास अपीयर होनी चाहिए। अब उन चार, वो जो चार सैटेलाइट्स होती हैं वो हमारे पास क्या है, उनसे हम कैलकुलेशन करते हैं। अब जैसे कि हमने पढ़ा है कि जितने अननोन होते हैं उतनी ही हमारे पास इक्वेशन होनी चाहिए, बट यहाँ पे क्या हमारे पास अननोन चार होते हैं, तो इसलिए हमारे पास मिनिमम चार सैटेलाइट चाहिए अगर किसी भी पॉइंट की पोजीशन या location निकालनी है हमारे पास तो। क्योंकि एक तो एक्स वाई जेड, तीन तो हमारे पास एक्स वाई जेड हो गए और एक हमारे पास एक टाइम कंपोनेंट होता है हमारे पास। सो स्टार्ट करते हैं। If you are handling a GPS instrument then your location on earth surface could be known. मतलब कि अर्थ सरफेस GPS कॉन्स्टलेशन पूरा हुआ था जो 24 सैटेलाइट जो हमारे पास लॉन्च हो गई थी। इसका मतलब क्या है कि GPS सैटेलाइट जो है वो पूरी अर्थ को कवरेज देती हैं, और हमने ये चीज़ पढ़ रखी है कि GPS सैटेलाइट जो है वो हमारे पास छः ऑर्बिटल, अ, प्लेन्स में होती हैं और वो पूरे अर्थ को कवर करती हैं। इसका मतलब है कि अगर हम location अर्थ, अ, सरफेस के ऊपर कहीं पर भी अपनी पोजीशन निकालना चाहेंगे तो वो GPS, अ, सैटेलाइट से मिल सकती हैं। बस ये है कि हमारे पास एक GPS रिसीवर होना चाहिए। The idea behind the operation of GPS is rather simple. GPS positioning is based on the concept of trilateration which utilizes a basic geometric principle that allows computing a location. तो ट्राइलेटरेशन का क्या हमारे पास वो, अ, फॉर्मूला होता है, जनरली तीन, अ, डिस्टेंस कैलकुलेशन से हमारे पास तीन नहीं सॉरी चार हो जाएगा, बट ट्राइलेटरेशन में तीन डिस्टेंस कैलकुलेशन से हमारे पास तीन अननोन मिल सकते हैं हमारे पास। तो यहाँ पे क्या हमारे पास चार अननोन्स रहते हैं, एक्स वाई जेड ये हमारे पास कोऑर्डिनेट हो गए हमारे पास, और एक टाइम का कंपोनेंट होता है, तो चार सैटेलाइट चाहिए होती हैं और उसी के उन्हीं सैटेलाइट से डिस्टेंस कैलकुलेशन के बेसिस पे हम अपनी पोजीशन निकाल सकते हैं। अगर मैं आपको एक बेसिक आइडिया देता हूँ, मान लीजिए अर्थ सरफेस है और हमारे पास अर्थ सरफेस पे इस पॉइंट पे हमें location निकालनी है, सॉरी फिर से बना लेते हैं। तो ये हमारे पास अर्थ सरफेस है और अर्थ सरफेस के ऊपर यहाँ पे हमें location निकालनी है इस पॉइंट पे। तो इसके लिए हमारे पास जो है हमारे पास ऑर्बिटल पीरियड में GPS सैटेलाइट जो है हमारे पास रिवॉल्व कर रही है अराउंड द अर्थ। तो मान लीजिए चार सैटेलाइट लेते हैं हम, एक जो इस पॉइंट से विजिबल है हमारे पास, ठीक है, एक, एक हो गया, दो हो गई, मान लीजिए एक यहाँ पर है तीन और एक कहीं पर भी ले लेते हैं चार। तो ये चार सैटेलाइट से हम डिस्टेंस कैलकुलेशन निकालेंगे। अब इन चार सैटेलाइट्स का हमारे पास एफीमेरिस डेटा पता है हमारे पास, मतलब कि इन सैटेलाइट्स की location पता है हमारे पास। तो ये कोड के फॉर्म में टाइम की इंफॉर्मेशन और अपनी पोजीशन की इंफॉर्मेशन कोड के फॉर्म में भेजती है, और यहाँ जो पॉइंट पर रिसीवर है हमारे पास वो डिकोड करके उसकी पोजीशन निकालता है सैटेलाइट्स की। तो जब सैटेलाइट्स की कोऑर्डिनेट पता है हमें और यहाँ के कोऑर्डिनेट्स अननोन है, और हमें पता है कि जो सिग्नल्स होते हैं वो speed ऑफ लाइट से ट्रेवल करते हैं, तो speed ऑफ लाइट हमारे पास सी हो गया, और जो टाइम इन्फॉर्मेशन मतलब जब सैटेलाइट से इन्फॉर्मेशन वो निकली और यहाँ पर रिसीवर ने रिसीव की, वो टाइम डिफरेंस हमारे पास डिस्टेंस कैलकुलेशन दे देता है, जो सैटेलाइट और अपने अननोन पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस रहता है। तो ऐसे ही हमारे पास क्या है, चार इक्वेशंस बनती हैं और चार इक्वेशन के बेसिस पे हम चार अननोन कैलकुलेशन करते हैं, तो वो हमारे पास एक्स वाई जेड और साथ में टाइम की इन्फॉर्मेशन देता है कि हाँ इसी टाइम पे हमारे पास जो location है अननोन पॉइंट की वो सही है। तो बेसिक सा फंडा है, और ये डिस्टेंस कैलकुलेशन के बेसिस पे हमारे पास अपनी पोजीशन बताता है, तो वो PRINCIPLE किसका है, ट्राइलेटरेशन PRINCIPLE है हमारे पास। तो सिंपल सा याद रखना है, एक वर्ड वो है हमारे पास ट्राइलेटरेशन। तो हमारे पास क्या है, you could determine this by knowing distances from a point on the earth, a GPS receiver that is your position to three GPS satellites along with the satellite location. तो जैसे मैंने अभी जो सिंपल भाषा में समझाया वही सेम चीज़ है कि GPS रिसीवर जो अननोन पॉइंट होता है उसके ऊपर रखेंगे जिसकी हमें पोजीशन चाहिए, और हमारे पास तीन सैटेलाइट से तीन डिस्टेंस, तीन अननोन, और हमारे पास उसकी location मिल जाएगी। बट हमें टाइम का भी एक कंपोनेंट चाहिए होता है, तो चार सैटेलाइट मिनिमम चाहिए होती है हमारे पास। The location of the point or GPS receiver can be known by simply applying the well-known concept of resection which is used by many surveyors in their daily work. You would read in uh, in the following sections about knowing the distance to the satellites as well as the satellite location. तो हमारे पास क्या डिस्टेंस कैलकुलेशन होती है टाइम और speed ऑफ लाइट के बेसिस पे, और हमारे पास सैटेलाइट की location हमें एफेमेरिस डेटा जो, अ, कंट्रोल सेगमेंट रहता है उससे मिल जाती है, मतलब वो कोडिंग में ही रहती है हमारे पास जनरली। जो GPS रिसीवर जो है उसको डिकोड करके इंफॉर्मेशन गैदर करता है। So for using a GPS receiver to find your location one has to determine the following. तो GPS रिसीवर का काम क्या क्या है, मतलब वो क्या क्या काम करता है। तो GPS रिसीवर अब, अ, कहाँ पर, अ, अवेलेबल रहता है, जिस अननोन पॉइंट के हमें पोजीशन चाहिए, मतलब कि GPS रिसीवर वहाँ पे होना चाहिए। तो वो हमारे पास जो सैटेलाइट्स हैं कंटिन्यूसली कोड्स, अ, सेंड करती रहती हैं, तो ये हमारे पास कोड को रिसीव करता है और उसमें जो इन्फॉर्मेशन रहती है वो सैटेलाइट की पोजीशन, एफेमेरिस डेटा की इन्फॉर्मेशन रहती है और साथ के साथ हमारे पास टाइम इन्फॉर्मेशन रहती है, जो हमने पढ़ा था अभी, मतलब हमने प्रीवियस लेक्चर में भी देखा था, वो हमारे पास टाइम और पोजीशन की इन्फॉर्मेशन लेकर आता है। तो जो GPS का, अ, रिसीवर का जो काम है वो हमारे पास क्या-क्या डिटरमाइन करना है, मीन्स क्या-क्या वो कैलकुलेट करता है, precise location of at least 4 visible satellites, तो उनकी location, साथ के साथ हमारे पास distance between you and 3 of the satellites. तो हमारे पास क्या है, तो जो डिकोडिंग करके एक तो हमारे पास प्रिसाइज location निकालता है जो सैटेलाइट्स विजिबल हैं, और साथ के साथ हमारे पास जो डिस्टेंस कैलकुलेशन करता है एटलीस्ट 3 की। तो हमारे पास रिसीवर जो है हमारे पास ये दो काम जरूर करता है। इसी के बेसिस पे हमारे पास कैलकुलेशन करता रहता है बार बार, जितनी ज़्यादा सैटेलाइट। इसीलिए कहते हैं कि अगर किसी पॉइंट पे एक्यूरेसी ज़्यादा चाहिए हमें पोजीशन की, तो उस पॉइंट पे हमें GPS रिसीवर को ज़्यादा देर तक रोकना पड़ेगा, फिर वो ज़्यादा सैटेलाइट्स हमारे पास विजिबल रहेंगी, ज़्यादा सैटेलाइट से वो अपनी पोजीशन को वेरीफाई करेगा, मीन्स बार बार कैलकुलेशन करेगा। तो जितनी ज़्यादा देर तक रहेगा उतनी ज़्यादा सैटेलाइट्स उसके, अ, विजिबल रहेंगी, उसके कॉन्टैक्ट में आएंगी, वो बार बार कैलकुलेशन करेगा और अपनी पोजीशन को एक्यूरेट करता जाएगा। तो इसीलिए हमारे पास जहाँ पर GPS रिसीवर ज़्यादा देर तक रहता है वहाँ की एक्यूरेसी बढ़ जाती है हमारे पास। So each GPS satellite continuously transmits a microwave radio signal. ये जो सिंपल सी लाइन दिख रही है हमारे पास वो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे पास। इसी के बेसिस पे जो gate के क्वेश्चंस है, क्योंकि आजकल तो एम एस क्यूज ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, तो एम एस क्यू में भी हमारे पास ये लाइन डाली जा सकती है कि GPS जो है हमारे पास यहाँ पे याद रखना है कि कंटिन्यूसली ट्रांसमिट करती रहती है कौन सी रेडियो सिग्नल्स को हमारे पास, जो speed ऑफ लाइट से चलती है हमारे पास, ट्रेवल करती है हमारे पास। कंपोज्ड ऑफ टू कैरियर्स, और ये क्या क्या हमारे पास कैरी करके चलती हैं, टू कैरियर फ्रिक्वेंसीज होती हैं L one L two, two codes होते हैं, तो two carrier frequency L one and L two होता है, और हमारे पास टू कोड्स होते हैं जो हम अभी सारी चीज़ें देखेंगे। पी कोड हो गया हमारे पास और सी बाई ए कोड हो गया। तो कौन सा बेटर है, उनका कंपैरिजन और क्यों बेटर है, और हम कौन सा यूज़ नहीं करते हैं। और साथ के साथ एक तीसरी चीज़ हमारे पास नेविगेशन मैसेज लेता है हमारे पास। तो नेविगेशन मैसेज तो ये तीनों चीज़ें हमारे पास उस रेडियो सिग्नल के अंदर रहती हैं जो रिसीवर रिसीव करता है हमारे पास। When you switch on your GPS receiver, तो जब हम GPS रिसीवर को स्विच ऑन करते हैं, it picks up the GPS signal through the receiver antenna. Once the receiver acquires the GPS signal, it will process using its inbuilt software. तो GPS रिसीवर के अंदर ऑलरेडी डिकोड करने का जो सिग्नल आया है उसको प्रोसेस करता है जो इनबिल्ट सॉफ्टवेयर है अपने आप, मतलब कि GPS रिसीवर उसको प्रोसेस करता है जो सिग्नल उसने रिसीव किया है। The outcome of the signal processing consist of the distances to the GPS satellite through the digital codes known as the pseudo ranges and the satellite coordinate through the navigation message. तो जो हमारे पास नेविगेशन मैसेज आया था सिग्नल के अंदर, वो क्या करके लेता है हमारे पास, वो सैटेलाइट के कोऑर्डिनेट्स की इन्फॉर्मेशन लेकर आता है। उसके बेसिस पे हमारे पास मतलब कि हमें सैटेलाइट की कोऑर्डिनेट की इन्फॉर्मेशन मिल गई नेविगेशन मैसेज के अंदर, और जो हमारे पास GPS रिसीवर है वो हमारे पास, अ, सिग्नल को प्रोसेस करता है। इसका मतलब क्या है कि GPS जो सैटेलाइट्स हैं उनसे अपनी पोजीशन की डिस्टेंस को निकालता रहता है, और वो किसके बेसिस पर, जो डिजिटल कोड्स आए थे उसमें इंफॉर्मेशन रहती है हमारे पास, टाइमिंग की इन्फॉर्मेशन रहेगी, और जो हमारे पास सिग्नल की, अ, ट्रैवलिंग की speed है वो जनरली वेलोसिटी ऑफ लाइट रहती है, तो टाइम इन्फॉर्मेशन कोड से मिल जाती है, और जो नेविगेशन मैसेज है वो हमारे पास सैटेलाइट के कोऑर्डिनेट इन्फॉर्मेशन लेकर आता है। तो GPS रिसीवर इसी सिग्नल को प्रोसेस करके अपनी इन्फॉर्म, अपनी location फाइंड आउट करता है हमारे पास। तो ये बेसिक सिंपल सा, अ, GPS का principple है जो आपको याद रखना है। अभी और क्लियरली समझेंगे। If you know the distance to three points relative to your own position, you can determine your own position relative to those three points. तो ये हमारे पास बेसिक फंडा होता है हमारे पास ट्राइलेटरेशन का कि डिस्टेंस अगर हमारे तीन पॉइंट से पता है वन टू थ्री, तो हमारे पास अगर ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस पता है, क्योंकि अगर आप देखोगे इस पॉइंट और इस पॉइंट का, मान लीजिए ये एक्स वाई जेड है और ये हमारे पास एक्स वन वाई वन और जेड वन है, तो आपको पता है कि इन जो ये डिस्टेंस है डी वन वो क्या होता है, हमने ऑलरेडी पहले भी पढ़ा हुआ है, नाइन्थ टेंथ में भी हमने ये फॉर्मूला देखा था कि डिस्टेंस अगर किसी कोऑर्डिनेट के बीच का निकालना है तो डी वन जो डिस्टेंस रहेगा वो हमारे पास इन दोनों के बीच का डिफरेंस का square means under root of x one minus x का whole square plus y one minus y का whole square plus z minus z one का होल स्क्वायर। तो अगर देखा जाए तो बाकी तीनों का जो डिस्टेंस कैलकुलेशन रहेगा बाकी चारों का भी सेम रहता है हमारे पास। एक्स वाई जेड जो हमारे पास अननोन रहेगा, बाकी x one x two x three जो हमारे पास इन्फॉर्मेशन लेकर आ चुका है नेविगेशन मैसेज में हमारे पास। तो उसके बेसिस पे हमारे पास डिस्टेंस कैलकुलेशन हो जाता है, और डिस्टेंस कैलकुलेशन पे हमारे पास बाकी चीज़ें डिस्टेंस हमने कैलकुलेट कर लिया, कोड से जो इन्फॉर्मेशन टाइमिंग इन्फॉर्मेशन मिली उससे डिस्टेंस कैलकुलेट कर लिया, तो हमारे पास D one D two D three D four मिला हुआ है। उसके साथ हमारे पास अगर तीन एक्स वाई जेड निकालें तो D one D two D three तीन सैटेलाइट से डिस्टेंस निकाल के एक्स वाई जेड की इन्फॉर्मेशन हम निकाल सकते हैं। क्योंकि जो फॉर्मूला था हमारे पास, जैसे डी वन का जैसे हमने देखा एक्स माइनस एक्स वन का whole square plus Y minus Y one का वाई माइनस वाई वन का होल स्क्वायर और प्लस का जेड माइनस जेड वन का होल स्क्वायर का अंडर रूट। तो इसमें हमारे पास एक्स वाई जेड अननोन है, बाकी डी वन हम कैलकुलेट कर सकते हैं। जो हमने किया कोड, जो हमारे पास कोडिंग इन्फॉर्मेशन आई थी, कोड से इन्फॉर्मेशन मिली, उसके बेसिस पर डिस्टेंस कैलकुलेट कर लिया अपने पॉइंट और सैटेलाइट के बीच का डिस्टेंस है हमारे पास डी वन। और X one X two X one Y one Z one जो हमारे पास वो कोऑर्डिनेट है सैटेलाइट्स का, जो हमें नेविगेशन मैसेज से मिलता है। तो बचा क्या हमारे पास एक्स वाई जेड। तो ऐसे ही हमारे पास तीन सैटेलाइट चाहिए होती हैं, D one D two D three. तो तीन इक्वेशन से तीन अननोन एक्स वाई जेड की इंफॉर्मेशन हम कैलकुलेट कर सकते हैं और यही हमारे पास पोजीशन होता है हमारे पास, या location इन्फॉर्मेशन रहती है रिसीवर की, या जिस पॉइंट जो अननोन पॉइंट होता है उसकी इन्फॉर्मेशन। तो वही सिंपल सा बेसिक फंडा है हमारे पास GPS कैलकुलेशन, जो उसका principple होता है वो ट्राइलिट्रेशन बेसिस पे रहता है हमारे पास। So we know that the position of receiver must be at some point on the surface of a imaginary sphere from the distance to one satellite. जैसे ये डायग्राम है हमारे पास, इस डायग्राम को समझते हैं सबसे पहले। मान लीजिए ये सैटेलाइट है, ये हमारे पास कुछ एरिया को कवर करेगी, तो ये अर्थ को इतना पोर्शन कवर कर रही है, मतलब कि हमारे पास जो पॉइंट है वो इतने पोर्शन में कहीं ना कहीं है, ठीक है। फिर दूसरी सैटेलाइट से देखा हमारे पास, वो भी उसका एक बफर सिस्टम रहता है, तो वो हमारे पास इतना एरिया। तो अब हमारे पास जो इफेक्टिव एरिया आ गया वो हमारे पास अभी ये आया, तो इसका मतलब जो पॉइंट है अर्थ सरफेस के इतने बड़े पॉइंट पर है, ठीक है। तो देखा जाए पहले वाला इतना था और फिर दूसरा वाला आया तो इतना हो गया, ठीक है। अब तीसरा वाला जो पॉइंट इंटरसेक्ट करेगा, जो तीसरे सैटेलाइट से जो पॉइंट इंटरसेक्ट करेगा वो एक अर्थ सरफेस के एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेगा, तो वो हमारे पास अननोन पॉइंट रह जाएगा जिसकी हमें location इन्फॉर्मेशन चाहिए हमारे पास। तो वही सेम चीज़ है कि the sphere that has its origin at the satellite with a radius equal to the distance of the user from the center of the GPS satellite which is assumed to be center of the sphere. तो हमारे पास ये क्या है, जो इसका रेडियस रहेगा वो इसका सैटेलाइट और पॉइंट के बीच के डिस्टेंस के बराबर रहेगा, तो इसका भी रहेगा। तो इमेजनरी सरफेस हमने मान लिया, स्फीयर मान लिया, और ये जो तीनों स्फीयर एक पॉइंट पर जहाँ इंटरसेक्ट करेंगे वही हमारे पास अननोन पॉइंट रहेगा जिसकी हमें location इन्फॉर्मेशन कैलकुलेट करनी है। So by intersecting three imaginary imaginary spheres the receiver position can be determined. From the practical point of view, however, a fourth satellite is needed to account for the receiver's clock offset. तो जो हमारे पास टाइमिंग इन्फॉर्मेशन के लिए चाहिए उसके लिए एक एक्स्ट्रा फोर्थ सैटेलाइट चाहिए होती है हमारे पास।
ठीक है, तो इसलिए हमारे पास एक पोजीशन, किसी पॉइंट की पोजीशन निकालने के लिए मिनिमम चार सैटेलाइट चाहिए होती हैं। तो ये जो डायग्राम है हमारे पास GPS ट्राइलेटरेशन कॉन्सेप्ट है हमारे पास, position is determined at the point where three spheres intersect. हमें वो जो रिसीवर की पोजीशन रहती है वो ये पॉइंट है हमारे पास जिसकी इंफॉर्मेशन चाहिए हमें, जिसकी location चाहिए। अब जो एक्यूरेसी रहती है, the accuracy obtained with the method described earlier was until recently limited to 100 metre for the horizontal component and 156 metre for the vertical component. तो मतलब कि एक्स के लिए जनरली 100 मीटर एक्यूरेसी रहती थी और वाई के लिए हमारे पास 156 मीटर एक्यूरेसी रहती थी। बट अब एक्यूरेटली मतलब एक्यूरेसी अच्छी मिलने लग गई है अब हमें। और टाइम के रेस्पेक्ट में देखा जाए तो 340 nano second for the time component, all at the 95% level of confidence. ये होता है हमारे पास अल्फा की वैल्यू के बेसिस पर रहता है। The low accuracy level is due to the effect of selective availability. तो ये चीज़ हमने ऑलरेडी देखी थी, सेलेक्टिव अवेलेबिलिटी क्या होती है कि जो हमारे पास टाइमिंग की इंफॉर्मेशन रहती है उसको वो चेंज करते हैं जो कंट्रोल कर रहा है GPS को। जैसे यूएस आर्मी, यूएस के अंदर हमारे पास कंट्रोल सेगमेंट रहता है तो वो हमारे पास उन सैटेलाइट्स को कंट्रोल कर रही है, मॉनिटर कर रही है। तो वो हमारे पास जानबूझ के हमारे पास कुछ एरर डालते हैं टाइमिंग में, तो जिससे कि location इन्फॉर्मेशन जो है उसमें एरर आता है। तो जानबूझ के डाला गया वही सेलेक्टिव अवेलेबिलिटी रहता है, क्योंकि हाईली एक्यूरेट नहीं दे सकते। वो मिलिट्री पर्पज़ के लिए एक्यूरेसी बेटर करते हैं, बट सिविलियन पर्पज़ के लिए हमारे पास एक्यूरेसी लेवल को कम कर देते हैं हमारे पास। तो सेलेक्टिव अवेलेबिलिटी की वजह से हमारे पास एक्यूरेसी थोड़ी कम मिलती है। बट आजकल तो हमारे पास GPS से भी अच्छी एक्यूरेसी मिलती है। This was a technique used to intentionally degrade the autonomous real-time positioning accuracy to unauthorized users. Means civilian को मान लीजिए कि सिविलियन पर्पज के लिए हमारे पास रियल टाइम पोजीशन की जो एक्यूरेसी रहती है उसको गिरा दिया जाता है, वो भी इंटेंशनली, इंटेंशनली। तो उसको हम सेलेक्टिव अवेलेबिलिटी कहते हैं। With the recent decision of terminating the selective availability, the obtained horizontal accuracy is expected to move improve to about 22 meter. तो हमारे पास 100 मीटर से एक्यूरेसी हॉरिजॉन्टल लेवल पर कितनी हो गई है, जनरली 22 मीटर की एक्यूरेसी हम रिसीव कर सकते हैं जब से सेलेक्टिव अवेलेबिलिटी को हटाने का डिसीजन आया है। अब जो हमारे पास यूजफुल इन्फॉर्मेशन है GPS से हम क्या-क्या गैदर कर सकते हैं, क्योंकि इसके बेसिस पे भी क्वेश्चन पूछा गया था। अगर आप gate प्रीवियस ईयर देखोगे तो GPS रिसीवर से हम क्या-क्या इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। सबसे पहले location, ऑब्वियसली जिस पॉइंट पे रिसीवर है उसके एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट हम फाइंड आउट कर सकते हैं, तो वो हमारे पास location इन्फॉर्मेशन दे सकता है। GPS provide information about your location in 3 dimension X Y Z.
लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड और एलिवेशन को कैलकुलेट कर सकता है। दूसरा क्या है हमारे पास, speed है। When you are in motion, अगर आप गाड़ी चला रहे हो तो आप देखते हो मैप ऑन करके देखते हो तो उसमें हमारे पास fifty six kilometre per hour इस टाइप से हमारे पास क्या है वेलोसिटी दिखाता है हमारे पास। जो speed रहती है हमारे पास कार की, उसको वो कैलकुलेट करता है। तो वो GPS की हेल्प से की, किया जाता है, क्योंकि हमारे पास फ़ोन में जो मैप हम यूज़ कर रहे हैं उसमें GPS रिसीवर रहता है, वही हमारे पास speed को कैलकुलेट करता है। तो GPS से हम क्या है अपनी speed को भी कैलकुलेट कर सकते हैं अगर हम मोशन में हैं तो। उसके बाद हमारे पास direction of travelling, obviously map में देखोगे आप आ, तो वो हमारे पास डायरेक्शन बताता भी है कि ऐसे जाना है ऐसे जाना है, और वो हमारे पास अपनी डायरेक्शन को भी साथ के साथ ऑब्जर्व करता है हमारे पास। यहाँ तक कि अगर आप देखोगे कभी तो जो फ़ोन रहता है, अगर आपने कभी कैब बुक की होगी, कैब बुक की होगी तो उसके अंदर जो एरो रहता है नेविगेशन का वो कभी हिलता रहता है, भले एक ही location पर है पर कभी ऐसे दिखाएगा, फिर मान लीजिए किसी और टाइम पे ऐसे दिखाता है, तो वो क्या है हम फ़ोन को रोटेट करते हैं वो। तो जब फ़ोन भी रोटेट होता है साथ के साथ तो वो डायरेक्शन को मतलब कि अपनी डायरेक्शन को वो ऑब्जर्व कर रहा है। GPS रिसीवर जैसे जैसे चेंज होता है वैसे वैसे वो एरो भी चेंज होता है हमारे पास। तो वही है कि GPS हमारे ऊपर हर पॉइंट पे मिलेगा और हर टाइम पे मिलेगा हमारे पास। तो डायरेक्शन ऑब्वियसली हम निकाल सकते हैं GPS रिसीवर की मदद से, साथ के साथ टाइमिंग इन्फॉर्मेशन, क्योंकि जो सैटेलाइट्स की जो टाइम क्लॉक्स होती हैं बहुत ज़्यादा मतलब एक्यूरेटली रहती हैं, वो रेडियम सीजियम क्लॉक्स होती हैं, एटॉमिक क्लॉक्स होती हैं हमारे पास, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी एरर आया उसकी वजह से जो location इन्फॉर्मेशन है एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा गिर जाती है हमारे पास। तो टाइमिंग इन्फॉर्मेशन हम निकाल सकते हैं, स्टोर्ड लोकेशंस, लोकेशंस को स्टोर कर सकते हैं हमारे पास GPS की हेल्प से, एंड क्यूमुलेटिव डेटा। और दूसरी चीज़ें भी हम GPS की हेल्प से निकाल सकते हैं, जैसे कि हमने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया। मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ, अगर आप कभी भी मैप की हिस्ट्री देखोगे तो जहाँ जहाँ जिस जिस स्टेट में आपने ट्रैवल किया है काफ़ी मंथ्स तक की वो हिस्ट्री रखता है हमारे पास। तो ये हमारे पास ट्रैक करता रहता है हमारे पास फ़ोन को। और अगर आप किसी भी स्टेट में जाते हो तो अगर आप हिस्ट्री देखोगे ना मैप की, वो अभी भी मिलेगी आपको। तो जिस जिस स्टेट में आप गए हो, कहाँ कहाँ गए हो, किस किस मीन्स मॉन्यूमेंट्स गए हो या कोई भी चीज़ हमारे पास है, तो वो मैप की हिस्ट्री में आपको मिल जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि ये सब GPS रिसीवर की हेल्प से हो रहा है, क्योंकि हमारे फ़ोन में GPS रिसीवर है हमारे पास, और वो सैटेलाइट्स की जो कंटिन्यूसली डेटा को सेंड करता है, वो रिसीव करता रहता है और डिकोड करता रहता है। तो हमारे पास जो भी इंफॉर्मेशन रहती है वो स्टोर होती रहती है मैप के अंदर। तो इससे हम अगर हम जानबूझ के भी उसको स्टोर करना चाहते हैं तो वो भी हम कि कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, कितनी average speed, maximum speed, minimum speed, elapsed time, time of arrival at the specified location, ये सारी चीज़ें हम बता दे सकता है GPS. जैसे कि हमारे पास अगर कैब में अगर हम ट्रैवल करते हैं या फिर फ़ोन से भी करते हैं तो ऑब्वियसली जो मैप होता है वो बताता है कि आप आ, को हमें अभी फोर्टी फोर मिनट्स लगेंगे और इतने बजे हम पहुंच जाएंगे। तो वो सारी चीज़ें हम GPS की हेल्प से कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा एडवांस हो चुका है अब तो GPS. पहले तो मिलिट्री पर्पज़ के लिए था, अब तो सिविलियन पर्पज़ के लिए। और सिविलियन में मतलब कि हर जगह GPS यूज होता है और GPS का बहुत बड़ा फ़ायदा है अगर उसको अच्छे से यूज़ किया जाए तो। अब सेलेक्टिव अवेलेबिलिटी है कि अगर उसको कोई मान लीजिए अच्छे से यूज नहीं कर रहा है तो उसके लिए सेलेक्टिव अवेलेबिलिटी है, क्योंकि इतनी ज़्यादा एक्यूरेसी वो जो यूएस डिपार्टमेंट है वो इतनी प्रोवाइड नहीं करता है, क्योंकि सारा कंट्रोल जो है हमारे पास GPS का वो यूएस डिपार्टमेंट के ऑफ डिफेंस के अंदर है हमारे पास। तो सेलेक्टिव अवेलेबिलिटी जो ऑलरेडी हमें पता है क्या होता है, applied by the US Department of Defense to GPS signals intended intentionally किया जाता है to deny civilian and hostile foreign, means जो इसका मिसयूज करना चाहते हैं foreign users the full accuracy of GPS by subjecting the satellite clock to a process known as the dithering which alters their time slightly. तो मतलब हल्का सा भी अगर टाइम चेंज करते हैं वो तो एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा वेरी करती है, बहुत ज़्यादा लो हो जाती है। और जो टाइम जो सैटेलाइट्स की क्लॉक का जो टाइम को अल्टर करते हैं उसको हम डिथरिंग प्रोसेस कहते हैं। तो ये क्वेश्चन हमारे पास पूछा जा सकता है, इसका याद रखना है। और सिलेक्टिव अवेलेबिलिटी क्या होता है ये भी हमें अच्छे से याद रखना है। अब जो है हमारे पास है वो GPS सिग्नल स्ट्रक्चर है, नेविगेशन मैसेज है, कोड्स हैं हमारे पास, C by A code, P code. उसके बाद हमारे पास जो नेविगेशन मैसेज है, करियर फ्रिक्वेंसीज हैं, एल वन एल टू कितने हर्ट्ज पे वो काम करती हैं। तो वो सारा जो टर्मिनोलॉजी अब तक हम पढ़ते जा रहे थे, सुनते जा रहे थे, जैसे पी आर एन हो गया, स्यूडो रैंडम नॉइज, ये क्या होता है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला लेक्चर भी इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। जो आज हमने देखा वो भी इम्पोर्टेंट था, तो इसको आप एक बार रिवाइज करना, क्योंकि आगे जो नेक्स्ट लेक्चर रहेगा उसमें इसका यूज़ रहेगा हमारे पास। तो आज हमने जो पढ़ा वो हमने PRINCIPLE देखा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है gate एग्जाम पर्पज़ के लिए और बाकी एग्जाम्स के लिए। अगर आप किसी एग्ज़ाम की भी तैयारी नहीं कर रहे तो GPS क्या-क्या काम में आ सकता है और क्या हम इसका यूज़ कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, GPS कैसे काम करता है, तो वो सारी चीज़ें आज हमने देखी। अब जो आगे देखेंगे, जो हमने टर्मिनोलॉजी सुनी, सुनी थी अब तक, जैसे कोड्स होते हैं हमारे पास, नेविगेशन मैसेज रहता है, फ्रिक्वेंसीज रहती हैं, किस फ्रिक्वेंसी पे काम करता है, तो वो सारी चीज़ें हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो प्लीज़ अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो या फिर telegram channel पर भी आप कमेंट कर सकते हो। तो आप अपनी gategeomatics की हमारे जो haru geomatics चैनल के साथ प्रिपेयर करते रहिए। और अगर आपका, आपको आज का लेक्चर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। क्विजेज़ और जितनी भी हमारे पास, अ, नोट्स रहते हैं, पीडीएफ रहती हैं, वो सारी मैं अपने telegram channel पर अपलोड करता हूँ, जहाँ पर आप बाकी इन्फॉर्मेशन भी गैदर कर सकते हो। तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल और हमारे साथ टेलीग्राम पर भी जुड़िए। Thank you.